राजधानी Lucknow के दिलकुशा इलाके में आज तड़के सुबह एक दर्दनाक हादसा हुआ। दिलकुशा इलाके में यहाँ पर एक दीवार गिर गई, जिसके नीचे दबकर नौ लोगों की मौत हो गई। दो लोग घायल हैं, जिनका इलाज फिलहाल चल रहा है। लगातार अगर हम बात करें तो पिछले दो दिन से राजधानी Lucknow में भीषण बरसात हो रही है, जिसके चलते ये दीवार जो पहले से ही कमज़ोर थी गिर गई और इसकी आड़ में जो कुछ मजदूर लोग अपना घर बनाकर रह रहे थे, झोपड़ी बनाकर रह रहे थे, इसके नीचे दब गए और इस हादसे में नौ लोगों की मौत हो गई, जिसमें कुछ छोटे बच्चे भी थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस समय सिर्फ निशान बाकी रह गए हैं। ये वो दीवार थी जो गिरी और सामने आप देखें दूर एक बॉल नज़र आ रही है जो बच्चों के खेलने की थी। आगे मलबे के नीचे दबी हुई मजदूर की साइकिल, बच्चों के झुनझुने, ये खिलौने और ये देखिए यहाँ पर अगर बात करें अब सिर्फ निशान इन सब के बाकी रह गए हैं। बहरहाल इस पूरे मामले को लेकर खुद मुख्यमंत्री ने संज्ञान लिया, तत्काल अधिकारियों को और पुलिसकर्मियों को राहत पहुंचाने के लिए कहा, जिसके बाद यहां पर लोग जब तक पहुंचे लेकिन तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी, क्योंकि नौ लोगों की मौके पर तत्काल ही मौत हो गई। अगर बात करें जो लोग यहाँ पर रहा करते थे तो आप देख सकते हैं सामने की तरफ ये जो दीवार जो गिरी है उसके दूसरी तरफ दिलकुशा में वो कैंट का इलाका है और कॉलोनी है पूरी, लेकिन दीवार के इस तरफ ये लोग झोपड़ी बनाकर रहा करते थे। ये जो दीवार आप देख रहे हैं इस समय बनी हुई, ये दीवार का हिस्सा एक जो टूटा यहाँ पर और दूसरी तरफ एक पेड़ के सहारे कुछ हिस्सा रुका भी है। ऐसा लगता है कि अगर पेड़ नहीं होता शायद कुछ और हिस्सा इस दीवार का यहाँ पर गिर गया होता। दीवार कितनी यहाँ पर ये कमज़ोर थी अगर उसकी बात करें तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है, क्योंकि दीवार के नीचे पूरी यहाँ पर चिकनी मिट्टी है, कच्ची मिट्टी है जहाँ पर ये दीवार बनी हुई है और वहाँ पर जो दरारें हैं वो भी देखी जा सकती हैं कि किस तरह से ये जो दीवार थी कच्ची थी। इस जगह पर दूसरी दीवार का निर्माण होना था, उसका सामान भी पड़ा हुआ था, लेकिन फिलहाल जो सेना के लोग थे उन्होंने कहा कुछ समय से काम बंद पड़ा हुआ था, जहां पर आकर कुछ मजदूर रहने लगे। और इस जगह पर जो ये कैंट का इलाका है, सिर्फ ये मजदूर ही नहीं बल्कि इसके सामने की तरफ भी तमाम मजदूर रहा करते थे। ये उनकी झोपड़ियाँ इस हादसे के बाद यहाँ पर सुबह चीख पुकार मच गई, उसके बाद लोगों को रेस्क्यू किया गया। इसी बीच में जो लोग सामने रहते थे कुछ लोग खुद चले गए, कुछ लोगों को यहाँ पर जब रेस्क्यू टीम पहुंची, पुलिस प्रशासन के लोग पहुंचे, उन लोगों ने हटा दिया। यहाँ पर इन लोगों का फिलहाल सामान अभी पड़ा हुआ है। जो लोग यहाँ सामने की तरफ रहते थे आप देख सकते हैं इनके बर्तन, बच्चों के जूते, बैट, ये सारा सामान जो मिस्त्री थे उनका यहाँ पर काम करने वाला सामान। लेकिन एक बड़ी चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो लोग इस तरह से अवैध तरीके से रह रहे थे उनके घरों में बिजली के इन लोगों ने कनेक्शन तक खींचे हुए थे। ये जो तारें आप लगी हुई देख रहे हैं ये सामने कैंट के इलाके की तरफ से आई हुई थी, आप देख सकते हैं। और ये झोला, और ये देखिए, ये ये देख सकते हैं आप अंदर जो सामान मजदूर इस्तेमाल करते हैं, सी काम करने के लिए, वो आपको दिखा रहे हैं हमारे कैमरा सहयोगी जितेंद्र। ये सारी चीज़ें, ये देखिए, ये मिस्त्री का सामान ऊपर जहाँ पर सीमेंट होता है उसको बराबर करने के लिए जिन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, कहीं पर प्लास्टर को बराबर करने के लिए वो चीज़ें पड़ी हुई हैं। ये देखिए आप, ये सब सामान यहाँ पर जो मजदूर रहा करते थे उनका पड़ा हुआ है अभी भी। और इसके अलावा अगर बात करें अंदर इन लोगों के जो परिवार रहा करता था उनका खाने पीने के बर्तन, चप्पल, जूते ये है। और ये एक बल्ब लटका हुआ दिख रहा है और यहाँ पर ये जो बल्ब के लिए कनेक्शन आया हुआ है ये दूसरी तरफ से आया हुआ है। ये एक तार आप देख सकते हैं जो कॉलोनी के अंदर से आई हुई थी, यानी कनेक्शन जो था वो कॉलोनी के अंदर से इन्हें मिला था। किसने कनेक्शन दिया था ये फिलहाल स्पष्ट नहीं है। जो लोग यहाँ पर रह रहे थे झोपड़ियों में, लेकिन एक दर्दनाक हादसा जिसमें नौ लोग की जान चली गई। और इसके साथ ही तमाम देखिए सवाल भी उठ रहे हैं कि ये लोग यहाँ पर लंबे समय से, कुछ लोगों ने जो बताया कि लंबे समय से रह रहे थे, तो फिर आखिर क्यों नहीं इनको हटाया गया जबकि दीवार यहाँ पर कच्ची थी। दूसरी चीज़, क्योंकि ये कैंट का इलाका है, इस तरह से अगर कोई बाहरी लोग आकर रहने लगते हैं तो सुरक्षा के लिहाज से भी ये काफ़ी बड़ी चूक कही जा सकती है। तो अब इन सभी तमाम चीज़ों की देखिए जांच भी होगी, चीज़ें भी निकल कर सामने आएंगी, लेकिन सबसे बड़ा सवाल, क्या वो ज़िंदगी वापस आ सकती है, जिसका एक ही जवाब कि नहीं। जो परिवार उजड़ गए, वो ख़त्म हो गए, उनकी भरपाई आखिर कैसे होगी? कहीं ना कहीं एक बड़ी चूक भी है। और इसी तरह तमाम जगह पर लोग अपना आशियाना बनाकर रहते हैं, दूसरी जगह से आकर अपना परिवार का पेट पालने के लिए मजदूरी करते हैं और इन्हीं झोपड़ियों में रहा करते हैं। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, Lucknow.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।